हेलो दोस्तों, welcome back to the channel Srishti Study Point. और आज हम बात करेंगे फिर से उत्तर प्रदेश शिक्षा सेवा चयन आयोग के बारे में, क्योंकि आपको पता है कि गवर्नमेंट ये नया आयोग बना रही है। प्राइमरी से लेकर हायर तक के जितने भी टीचर्स की भर्ती होगी वो अब इसी आयोग से होगी, अलग अलग आयोगों से भर्ती नहीं होगी कि प्राइमरी वाले की भर्ती कोई और करा रहा है, टीजीटी की कोई दूसरा आयोग है, पीजीटी के लिए, टीजीटी पीजीटी के लिए है ना, और हायर के लिए दूसरा आयोग है, इस तरह से। तो इन सब के लिए एक आयोग बनने वाला है। लेकिन मैं आपको बता दूँ, बहुत अच्छी एक खबर छपी है अखबार में, ये आपको मैं यहाँ पर पहले खबर की हेडिंग पढ़ा देती हूँ। अभ्यर्थियों ने जल्द मांगा शिक्षा चयन आयोग, यानी कि नए शिक्षा चयन आयोग की बात हो रही है, और फिर भर्तियाँ भी कराई जाएं। तो आपको पहले मैं बता दूं, कहे आप कितना भी लीजिए, गवर्नमेंट अपने अनुसार ही करेगी, सच्चाई तो यही है। और आप सभी को पता है कि 24 जुलाई डेट लगी हुई है हायर एजुकेशन में जो वैकेंसी आई थी एडवर्टाइज नंबर 51 की, उसके फॉर्म जो हैं पिछले साल यानी कि अगस्त 2022 में फॉर्म भरे जा चुके हैं उसके, और अगस्त आने वाली है, एक साल पूरा हो जाएगा, एग्ज़ाम की डेट का कोई अता पता नहीं है। तो इसके लिए हाई कोर्ट में जो है रिट पड़ी हुई है, काफ़ी डेट भी इसकी सुनवाई हो चुकी है। अब इसकी 24 जुलाई डेट लगी है, तो आप ये सोच लीजिए जब तक ये वाली डेट की सुनवाई नहीं होगी, मेरे ख्याल से मुझे ऐसा लगता है, तब तक आप कितना भी कह लीजिए कि जल्दी आयोग बनाइए, भर्ती प्रक्रिया शुरू कीजिए, बिल्कुल नहीं, इस डेट के बाद ही कंफर्म हो पाएगा कि आगे की प्रोसेस क्या है, कि शिक्षा आयोग जो नया वाला है वो किस लेवल तक प्रोग्रेस कर चुका है, ठीक है। लेकिन बच्चे कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि आपको पता है कि बहुत से बच्चे B Ed, B T C, D El Ed वगैरह करे हुए हैं, तो उन सबको लग रहा है कि टी ई टी जो है उसका भी नोटिफिकेशन आना चाहिए। U P T E T की बात कर रही हूँ मैं, जिससे कि टी ई टी हम क्वालिफाई करें, फिर सुपर टेट भी होता है इन लोगों का जब वैकेंसी आती है, तो ये भी आपको पता है, तो इसका फिर फॉर्म आए। लेकिन गवर्नमेंट पहले ही कह चुकी कि जब तक कि नया आयोग नहीं बनेगा तब तक इससे संबंधित कोई भी वैकेंसी, कोई भी नोटिफिकेशन ये नहीं जारी करेंगे। और जिन वैकेंसी के या जिनके फॉर्म भर चुके हैं उनके एग्ज़ाम की डेट भी उसके बाद ही आएगी। उनकी पूरी मंशा नए आयोग से है। अब इसमें देख लेते हैं खबर में क्या छपा है, तो देखिए मैं आपको यहाँ पे पढ़ के सुना देती हूँ। नए शिक्षा सेवा चयन आयोग के गठन में देरी के कारण एडेड माध्यमिक विद्यालयों में प्रशिक्षित स्नातक शिक्षक टीजीटी जो होते हैं, ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर, और इसके साथ साथ प्रवक्ता संवर्ग जो होते हैं, पोस्ट ग्रेजुएट पीजीटी टीचर जो होते हैं, उनकी भर्ती और एडेड महाविद्यालयों के लिए असिस्टेंट प्रोफेसर जो मैंने आपको बताया था एडवर्टाइज नंबर 51, इनके सभी की भर्तियां जो हैं रुकी हुई हैं, क्योंकि इन तीनों के ही फॉर्म फिल्ड हैं।
बच्चे फॉर्म भर चुके हैं, ठीक है, लेकिन एग्ज़ाम की डेट नहीं आ रही, केवल नया आयोग कराएगा इस वजह से। ये बात कहा जा रहा है कि हम जो कुछ भी अब कराएँगे वो नए आयोग से कराएँगे। प्रतियोगी छात्र भर्ती की परीक्षा, जो भर्ती की जो परीक्षा है उसका इंतज़ार कर रहे हैं, भर्ती की प्रतीक्षा कर रहे हैं, परीक्षा का नहीं प्रतीक्षा, क्योंकि जो छात्र हैं वो सोच रहे हैं, मान लीजिए उनके पास डिग्री है तो कैसे भी भर्ती हो, कोई नोटिफिकेशन आए जिससे फॉर्म भर सकें। जैसे बिहार में इस समय टीचर्स की कितनी सारी वैकेंसी आई हुई हैं, तो ऐसा यूपी में भी हो सकता है। लेकिन ये भर्तियाँ कराने के लिए माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन आयोग और उच्चतर शिक्षा सेवा चयन आयोग के स्थान पर गठित हो रहा राज्य शिक्षा सेवा चयन आयोग अब तक अस्तित्व में नहीं आ सका है। इसके कारण इन दोनों भर्तियों के लिए आवेदन लिए जाने के बावजूद भी परीक्षा नहीं हो रही है। यहाँ बात हो रही है टीजीटी, पीजीटी और हायर वाली, जो एडेड कॉलेज की वो बात कर रही हूँ। गवर्नमेंट कॉलेज की मैं आपको बता दूँ, गवर्नमेंट कॉलेज में यूपीपीएससी कराता है, उसका कोई इशू नहीं है, क्योंकि यूपीपीएससी या यूपीपीसीएस हम जिसे बोलते हैं वो परीक्षा गवर्नमेंट कॉलेज की वही कराएगा। ये एडेड कॉलेज की बात हो रही है, ठीक है। प्रतियोगी छात्र प्रतिनिधि मंडल के जो शीतला प्रसाद ओझा के मुताबिक प्रतिनिधि मंडल के जो हैं, उन्होंने कहा है कि उच्चतर शिक्षा सेवा चयन आयोग असिस्टेंट प्रोफेसर के आपको पता है एक हज़ार सत्रह पद मैं आपको बता ही चुकी हूँ। भर्ती के लिए आवेदन उनके लिए जा चुके हैं और इसमें नब्बे हज़ार से अधिक यानी कि एक लाख के लगभग अभ्यर्थियों ने फॉर्म भरा है इसमें। इसी तरह टीजीटी पीजीटी के चार हज़ार एक सौ तिरसठ पदों के लिए माध्यमिक शिक्षा चयन आयोग आयोग में आयोग के जो माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड जो होता है, आयोग नहीं होता बोर्ड होता है, बोर्ड में करीब तेरह लाख आवेदन पड़े हैं इतनी सी वैकेंसी के लिए। आप बेरोजगारी की हद देखिए, लेकिन परीक्षा अभी तक नहीं हो रही है तो क्या फ़ायदा। मुख्यमंत्री की घोषणा के बाद, मतलब मुख्यमंत्री जी ने घोषणा की है कि ये सारी परीक्षाएँ किससे होंगी, नए आयोग से होंगी, लिखा है ये नए आयोग से होंगी, लेकिन अब तक ये स्पष्ट नहीं हो सका है कि आयोग का गठन कब तक पूरा होगा, यहीं पर क्वेश्चन मार्क है। उन्होंने ये भी कहा कि माध्यमिक शिक्षा मंत्री ने टीजीटी में सोलह हज़ार और पीजीटी में ढाई हज़ार से ज़्यादा रिक्त पद होने की बात भी कही है। यानी कि इन्होंने कहा अभी सोलह हज़ार पद जो हैं इनके टीजीटी में है खाली, फॉर्म भरने के बाद वाले बता रही हूँ अभी, मतलब नोटिफिकेशन इनका आएगा, आगे आने वाले बच्चों के लिए फ़ायदा है। और ढाई हज़ार यानी कि आप समझिए पच्चीस सौ वैकेंसी जो हैं वो पीजीटी में है। ऐसे में इन पदों को वर्ष 2022 के विज्ञापन में जोड़ा जाए और उन्होंने आयोग का जल्द गठन करने की और शिक्षक भर्ती परीक्षा कराए जाने की मांग की है। तो देखिए, परीक्षा कराने की मांग की है, अच्छी बात है, लेकिन जो भी सोलह हज़ार वैकेंसी है उन्हें दो जो वर्ष 2022 में ऐड करना तो सही नहीं है। और अगर ऐड करना है 2022 वाले में तो भाई जो नोटिफिकेशन आया उसको रीओपन होना चाहिए, है ना, जिससे बच्चे और फॉर्म भर सकें। और जब रीओपन होगा तो जो पुराने वाले बच्चे हैं उनके लिए प्रॉब्लम होगी, ऑब्वियसली प्रॉब्लम होगी। तो ये होना चाहिए जो पहले के पद हैं या जिनके पहले से फॉर्म भरे हुए हैं उनके भाई अलग परीक्षा करा दीजिए। उसके बाद जो आपके पास और अधियाचन आए हुए हैं तो उनके लिए अलग नोटिफिकेशन निकालिए, फॉर्म भरवाइए और फिर उनकी अलग से परीक्षा करा दीजिए। जल्दी जल्दी सारी प्रोसेस कर लीजिए जिससे कि बच्चों को मौका मिल सके। क्योंकि रीओपन अगर फॉर्म होगा तो मुझे लगता है जो पुराने बच्चे फॉर्म भरे हुए हैं उनके लिए थोड़ी बहुत दिक्कत हो सकती है, क्योंकि नंबर ऑफ़ कैंडिडेट जो फॉर्म भरने वाले हैं वो ज़्यादा हो जाएंगे, तो ये थोड़ी दिक्कत हो जाएगी, भले ही सीट चाहे ज़्यादा हो जाए, क्योंकि बच्चे बहुत बेरोज़गार हैं। बहुत बच्चों ने बीएड कर लिया एक साल में, बहुत बच्चों ने डी एल एड कर लिया और ये सब कर लिया, तो इसमें तो खैर बीएड ही मांगेंगे। और बहुत बच्चों ने नेट क्वालिफाई कर लिया, और अब तो वैसे भी हायर के लिए केवल नेट ही ज़रूरी है, तो हायर में भी फॉर्म बहुत सारे भरे जाएंगे, फॉर्म री ओपन होगा तो। तो ये सब इसमें दिया हुआ है। अभ्यर्थी मांग चाहे कितनी भी कर लें, मैं यहाँ सच्चाई बता रही हूँ। 24 जुलाई डेट लगी है, उसके बाद आप देखिएगा कि क्या होता है 24 जुलाई के बाद, ठीक है, उसी के बाद पता चल पाएगा, साफ तस्वीर जो है उसी के बाद होगी। चलिए दोस्तों, मिलती हूँ आपके सामने किसी और वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों।